Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
कुछ डिशेस का आपको उतना ही बेसब्री से इंतजार होता है जितना सलमान खान से जुड़ी खबर का उनके फैंस को। खबर है कि सलमान खान जल्द ही अपनी आने वाली फिल्म भारत के तीसरे शेड्यूल की शूटिंग शुरू करने वाले हैं। तो देखते हैं आखिर इस बार कहां हो रही है शूटिंग।
माल्टा की खूबसूरत लोकेशन पर सलमान खान की आने वाली फिल्म भारत के दूसरे शेड्यूल की शूटिंग पूरी हो चुकी है और अब बारी है अबू धाबी के खूबसूरत बीचेस की, दूर तक फैले रेगिस्तानों की और आसमान चूमती इमारतों की, क्योंकि जल्द ही सलमान खान की आने वाली फिल्म भारत के तीसरे शेड्यूल की शूटिंग शुरू होने वाली है। और इस बार अबू धाबी के खूबसूरत लोकेशंस होंगी जहां सलमान खान और katrina kaif लाइट कैमरा के साथ एक्शन करते नजर आएंगे। भारत फिल्म के डायरेक्टर अली अब्बास जफर ने ट्वीट कर अबू धाबी की कुछ तस्वीरें शेयर करते हुए लिखा, अबू धाबी के लिए सब कुछ तय है, अगले पड़ाव पर टीम के साथ। अबू धाबी सलमान की पसंदीदा जगहों में से एक है। उनकी कई फिल्मों की शूटिंग यहाँ की खूबसूरत लोकेशन पर हो चुकी है। शूटिंग के दौरान अबू धाबी की सरकार की तरफ से मिलने वाले सहयोग के लिए सलमान शुक्रिया करना नहीं भूलते। शायद यही वजह है कि सलमान शूटिंग के अलावा भी कई मौकों पर अबू धाबी जाते रहते हैं।
Lunch box में चटपटा चटखारा लगाने आ रही हैं करीना कपूर खान, जो जल्द ही रेडियो जॉकी बनकर एफ एम पर एक कार्यक्रम लाने जा रही हैं।
खूबसूरत, दिलकश, हसीन करीना कपूर।
फिल्मी पर्दे से लेकर मॉडलिंग तक अपनी अदाओं से लोगों को दीवाना बनाने वाली करीना अब सीधे अपने फैंस से बात करने आ रही हैं रेडियो पर उनके सवालों के जवाब देने।
हजार questions, हजार answers.
Kareena ने एफ एम पर अपने प्रोग्राम के लिए रिकॉर्डिंग भी शुरू कर दी है, जिसमें करीना परिवार से लेकर रोमांस तक फैंस के मन में उठने वाले सवालों के जवाब देंगी। वैसे तो करीना इससे पहले कई बार रेडियो पर गेस्ट के तौर पर सवालों के जवाब दे चुकी हैं, लेकिन इस बार वो खुद रेडियो जॉकी के तौर पर दिखाई देंगी।
Kareena looks really gorgeous.
<laughs> I'm sure you say this to every girl and every heroine. Tell me that you do.
Kareena ने अपने प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग भी शुरू कर दी है और इससे जुड़ी तस्वीरें खुद इंस्टाग्राम पर शेयर की। लेकिन अटकलें हैं कि करीना की पहली मेहमान होंगी सनी लियोनी, जिसमें करीना सनी लियोनी की जिंदगी से जुड़े कई ऐसे सवाल पूछ सकती हैं जिनके बारे में फैंस जानना चाहते हैं, क्योंकि करीना को भी पता है कि रोमांटिक लाइफ और रियल लाइफ के इस अंतर के बारे में लोगों को जरूर पता चलना चाहिए।
And so many people think that, you know, the, the actors who do these romantic films are actually like that, you know. So I don't, I don't know. I don't think I've seen them together, but they're very much in love.
जाहिर है जिस रेडियो कार्यक्रम को करीना होस्ट कर रही हो और जिसकी पहली मेहमान सनी लियोनी जैसी एक्टर हो, उसका लोगों को बेसब्री से इंतजार तो रहेगा ही।
और अब lunch box में है एक ऐसी धमाकेदार डिश जिसे खाकर आपको अभी से दिवाली की फील आएगी। इस डिश को तैयार किया है ranbir singh ने, जो अपने मजेदार अंदाज के लिए जाने जाते हैं।
डायरेक्टर rohit shetty के साथ ranbir singh की मंच पर धमाकेदार एंट्री। रणवीर की ड्रेस देखकर वाकई कोई भी इसे धमाकेदार ही कहने को मजबूर होगा। रणवीर की इस रंग बिरंगी ड्रेस की तस्वीरें जैसे ही वायरल हुई, फैंस ने उन्हें दिवाली की शुभकामनाएं देनी शुरू कर दी।
हैप्पी दिवाली।
ये सुनकर rohit shetty भी अपनी हंसी रोक नहीं पाए, लेकिन ranbir singh को इस कमेंट से कोई फर्क नहीं पड़ा और वो अचानक पलट गए और पीछे लगे पोस्टर की ओर देखने लगे। लेकिन हकीकत शायद ये थी कि जैसे वो पोस्टर नहीं देख रहे थे, बल्कि अपनी ड्रेस को पीछे से भी पूरी तरह दिखाना चाहते थे। अभी कुछ ही देर हुई थी कि स्टेज पर रणवीर के स्वागत में आतिशबाजी शुरू हो गई।
इसके बाद से ही रणवीर का ये लुक पटाखा लुक कहा जाने लगा और सोशल मीडिया पर कमेंट्स आने शुरू हो गए। उनकी इन कपड़ों वाली तस्वीर पर एक फैन ने लिखा, मेरे लिए ये एक पटाखे के रैपर के जैसा है। तो एक दूसरे फैन ने लिखा, आपको थ्री पीस कांजीवरम सूट में देखना अच्छा लगा, यकीनन सिर्फ आप ही ऐसा कर सकते हैं। ट्रोल यही नहीं रुका और लोगों ने यहाँ तक कह दिया कि ये कूल नहीं, बहुत बड़ी भूल है। लोगों ने इस ड्रेस को उनका अटेंशन पाने का एक तरीका बताया, तो कुछ लोगों ने पूछ लिया कि रणवीर ऐसे कपड़े लाते कहाँ से हैं। वैसे ये कोई पहला मौका नहीं है जब ranbir singh ऐसे फंकी लुक में नजर आए हों। वो अपने कपड़ों के साथ अक्सर ऐसे प्रयोग करते रहते हैं, जिसके लिए वो कई बार ट्रोल के निशाने पर भी आ जाते हैं।
और अब बात उस आइटम की जिसने काफी तहलका मचा दिया है। ajay devgan ने अपनी पत्नी काजोल का नंबर ट्विटर पर क्या शेयर किया, काजोल के फैंस में हंगामा मच गया।
Hi, this is Kajol. I'm unable to take your call right now. Please send me a message on WhatsApp and I'll get back to you.
Kajol का फोन पिछले चौबीस घंटों में दर्जनों बार ऐसे ही बजता रहा और काजोल की रिकॉर्डेड आवाज एक ही रटा रटाया जवाब देती रही।
Hi, this is Kajol. I'm unable to take your call right now. Please send me a message on WhatsApp and I'll get back to you.
उधर काजोल के चाहने वाले, हेलो काजोल, हाय काजोल, कैसी हैं आप, फोन क्यों नहीं उठा रही, अजय सर ने आपका नंबर शेयर किया है, जैसे मैसेज भेजते रहे। आखिर काजोल का व्हाट्सएप नंबर जो बैठे बिठाए मिल गया था और ये नंबर किसी और ने नहीं बल्कि खुद उनके पति ajay devgan ने शेयर किया था। इसके साथ ajay devgan ने लिखा, काजोल देश में नहीं है, उनके WhatsApp number nine eight two zero one two three three zero zero पर संपर्क करें। काजोल का नंबर सोशल मीडिया पर क्या सामने आया, फैंस में हड़कंप मच गया। कुछ ने काजोल से बात करने की कोशिश की तो कईयों ने काजोल का नंबर सार्वजनिक करने के लिए ajay devgan को ट्रोल करना शुरू कर दिया। अजय सर ने आपका नंबर ट्विटर पर शेयर कर दिया है, कृपया अपना अकाउंट डिलीट कर लें और फोन बंद कर दें, वरना हम जैसे लोग आपको मैसेज करके तंग कर देंगे। एक ट्रोल ने लिखा, दिमाग केसरी हो गया लगता है। एक ने ajay devgan पर निशाना साधा, सर गुटखा कम खाया करो, दिमाग कंट्रोल में नहीं रहता। एक ने लिखा, हेलो मैम, अब आप अपना नंबर मत बदल देना प्लीज, बड़ी मुश्किल से किसी सेलिब्रिटी का नंबर मिला है। एक ट्रोल ने काजोल से पैसे ही वापस मांग लिए और लिखा, मैम दिलवाले देखने गया था, कृपया इस नंबर पर टिकट के पाँच सौ रुपए पेटीएम करवा दीजिएगा। एक फैन तो ajay devgan से इतना खुश हो गया कि उसने अनोखी मांग ही कर दी, सर ऐसे ही कटरीना और उर्वशी का नंबर भी शेयर कर दो।
यहाँ तक कि एक आदमी ने अक्षय कुमार की तस्वीर के जरिए ajay devgan पर निशाना साधा, जिस पर लिखा था, कुछ तो शर्म करो जनाब, कुछ तो शर्म करो। सोशल मीडिया पर दिन भर काजोल और ajay devgan ट्रेंड करते रहे। काजोल के फैंस ajay devgan को ट्रोल करते रहे और ajay devgan ट्विटर पर आई मैसेज की बाढ़ में मस्ती से डुबकियां लगाते रहे और फिर देर शाम मैसेज कर ऐलान किया कि ये तो केवल एक मजाक था। फिल्म के सेट पर मजाक पुरानी बात हो गई है, इसलिए मैंने आप लोगों के साथ मस्ती करने के बारे में सोचा। लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि ये कुछ और नहीं, सीधे सीधे पब्लिसिटी स्टंट था, जिसमें ajay devgan और काजोल सफल रहे। वैसे ajay devgan और काजोल अक्सर एक दूसरे के साथ मस्ती करने से नहीं चूकते। एक बार वो एक फिल्म के बारे में मीडिया के सवालों पर जमकर हंसी मजाक करते नजर आए थे।
काजोल कहाँ you know खत्म होती है और ईला कहाँ शुरू होती है?
अच्छा जवाब देना।
इसीलिए सोच रहा हूँ। काजोल खत्म नहीं होती है और ईला शुरू ही रहती है।
और काजोल भी अपने पति ajay devgan की टांग खिंचाई करने का कोई मौका नहीं चूकती।
चला हवा येऊन द्या।
ठीक है,
चला
चला हवा
हवा येऊन द्या।
येऊन द्या। चला आता माझ्यासाठी।
काजोल और ajay devgan की ये जोड़ी फिल्म इंडस्ट्री की सबसे खुशमिजाज जोड़ियों में गिनी जाती है, जो फैंस से जुड़ने में नहीं हिचकते। शायद इसलिए आखिर में उनके ट्रोल को शांत करने के लिए ajay devgan ने ट्वीट किया, कभी हंस भी लिया करो पाजी। लेकिन लगता है अजय का ये मजाक काजोल को बिल्कुल पसंद नहीं आया और उन्होंने अजय को नसीहत दे डाली। काजोल ने ट्वीट किया, लगता है तुम्हारे प्रैंक स्टूडियो से बाहर कर दिए गए हैं, लेकिन इनकी घर पर बिल्कुल भी एंट्री नहीं है। ये लिखते हुए काजोल ने गुस्से वाला इमोजी भी ट्वीट कर दिया। अब लगता है काजोल की नाराजगी अजय के मजाक पर भारी पड़ सकती है।